हेलो स्टूडेंट्स, क्विज टाइम एक मेथड मेरा, एक मेथड आपका। मेरा मेथड देखिए, देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। This equal to P then one upon P का वैल्यू में पूछ रहा है। जी I F, G I F का कॉन्सेप्ट हमें पता है, ठीक है। तो क्वेश्चन इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है और मैंने बोला अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि इसमें पहला Step आपको सोचना पड़ेगा। पहला Step क्लिक कर गया ना तो क्वेश्चन काफ़ी हद तक ईजी हो जाएगा। पहला Step क्या है, ध्यान से देखिए। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, इस Step को आपको नोट करना है। यहाँ पे आपको करना है interchange M and N, M and N को आपस में इंटरचेंज कर देना है। इस टाइप का कॉन्सेप्ट आपने binomial theorem से पढ़ा होगा, काफ़ी क्वेश्चन है और वहाँ पे इस टाइप का कॉन्सेप्ट अप्लाई होते रहता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने बोला कि आपको इंटरचेंज करना है। अभी क्यों किया गया अभी आपको समझ में आ जाएगा। ए वैल्यू पी है, इसको वन मान लेते हैं। तो पी इक्वल टू, देखिए यहाँ पे अगर हम लोग लिखें summation n equal to one, यहाँ पे इन्फिनिटी, एंड summation यहाँ पे एम इक्वल टू वन और यहाँ पे इन्फिनिटी, ठीक है। और यहाँ पे लिखेंगे एन स्क्वायर एम अपॉन, यहाँ पे लिखेंगे फोर टू पावर एन और यहाँ पे हो जाएगा m four to power n and then plus n four to power m. ये हमने इंटरचेंज करके लिख लिया। अदरवाइज यहाँ और यहाँ नहीं भी करते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं था क्योंकि दोनों इक्वल ही तो है, मतलब ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, एम यहाँ लिखिए एन यहाँ लिखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए अब नोट कीजिए कि ये वाला पार्ट और यहाँ पे ये वाला पार्ट चेंज नहीं किया, तो ये वाला पार्ट कॉमन आ जाएगा, सिंप्लीफाई होकर क्वेश्चन इजी बन जाएगा। अब क्या करना है, इसको हमें सेकंड मान लेना है एंड then one plus two दोनों को हमें क्या करना है, ऐड कर देना है, यानी कि two P equal to summation. अब हम लिख सकते हैं यहाँ पे एम इक्वल टू वन और infinity, summation n equal to one infinity. मैंने बोला ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट से कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब देखिए ऊपर से न्यूमरेटर से आपका कॉमन कितना आ जाएगा, एम एन आ जाएगा एंड यहाँ पे आ जाएगा m four to the power n plus n four to the power n, ये कॉमन आ गया। तो यहाँ पे क्या बचा, m upon four to the power m and then plus n upon four to the power n, ये हमारा कॉमन आ गया और ए आपका एम लिखा हुआ, ठीक है। तो two P equal to summation m equal to one infinity summation n equal to one, यहाँ पे इन्फिनिटी लिख लिया, ठीक है। अब देखिए इसको एलसीएम लेकर सॉल्व करेंगे तो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना आपके पास, m n upon four to the power m and then four to the power n. अब बस इसका summation निकालना है। देखो क्वेश्चन कितना ईजी हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे two P equal to summation m equal to one infinity. अब आपको पहले एन वाला सॉल्व कर लेते हैं, तो यहाँ पे m upon four to power m ऐसे कर लिख लेते हैं और यहाँ पे एन का वैल्यू पुट करना स्टार्ट करते हैं। तो वन अपॉन फोर हो जाएगा प्लस टू अपॉन में four square plus dot dot dot, कहाँ तक जा रहा है, इन्फिनिटी तक जा रहा है, मतलब हमें इसका वैल्यू निकालना है। तो वन टू मान रखा है, इसको हम लोग थर्ड मान लेते हैं। देखिए अब इसको कैसे निकालें, तो यहाँ पे अगर वन लिख दूं तो एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे होता है कि यहाँ पे ए GP बन रहा है, अर्थमेटिक geometric progression, ठीक है। और दूसरा एक और भी मेथड है, उससे भी आप निकाल सकते हो अगर फॉर्मूला पता नहीं है ए GP का, ठीक है। तो सबसे पहले इस पूरे पार्ट को हम यहाँ पे एक्स मान लेते हैं।
ठीक है, तो एक्स इक्वल टू लिखा हुआ है मेरे पास one into one by four plus two into one by four square plus dot plus infinity. ठीक है, मैंने बोला क्या कॉन्सेप्ट है ए GP का, तो ए GP का कॉन्सेप्ट क्या है, तो देखिए मैं लिखता हूँ यहाँ पे, अगर हमारे पास एस एन गिवन है, ठीक है, क्या कॉन्सेप्ट है कि हमें पहले एक सीक्वेंस लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पे लिखता हूँ A B and then plus लिखा ए प्लस डी, और यहाँ पे लिख लेता हूँ B R and then plus dot dot plus, यहाँ पे लिखता हूँ A plus N minus one D, ये वाला पार्ट आपका चल रहा है, ये वाला पार्ट आपका ए पी में, and then B R N minus one, ये वाला पार्ट चल रहा है बी वाला GP में। इसी को बोलते हैं A G P, arithmetic geometric progression. तो इसका इन्फिनिटी का सम क्या होता है, तो एस इन्फिनिटी इक्वल टू होता है आपके पास A B upon one minus R and then plus यहाँ पे लिखेंगे D B R upon one minus R whole square, ये वाला। ठीक है, तो अब यहाँ से कंपेयर कर लीजिए, तो हमारे पास ए का वैल्यू कितना है, वन है, नोट कीजिएगा। तो यहाँ से मेरे पास ए का वैल्यू वन है एंड देन बी का वैल्यू कितना है देखना पड़ेगा, बी का वैल्यू कितना है, देखिए बी का वैल्यू मेरे पास वन बाई फोर है और डी वन है और आर भी वन बाई फोर है, सब चीज़ हो गया, यानी कि B equal to one by four, D equal to one है and then R equal to one by four, common ratio GP का। ठीक है, सब वैल्यू पुट कर लीजिए, यानी कि हमारे पास जो एक्स का वैल्यू आएगा, जो कि ये गिवन सम एक्स ही माना था इसको हमने, एक्स इक्वल टू इसका कितना वैल्यू हो जाएगा, तो A B upon one minus R, A B यानी कि one upon four upon one minus कितना आर, यानी कि one minus one by four and then plus D B R, D B R यानी कि one by four into one by four divided by one minus R whole square, यानी कि one minus one by four और whole square, which is equal to ये हमारे पास कितना बचा, ये बच गया one upon three and then plus ये कितना बचेगा थ्री, यहाँ बचेगा one upon nine, which is equal to अगर यहाँ पे हम लोग लेंगे तो यानी कि फोर अपॉन नाइन, यानी कि एक्स का वैल्यू मेरे पास आ गया फोर अपॉन नाइन। ठीक है, चलिए आ गया। अब यहाँ पे आइए फ्रॉम थर्ड, ठीक है, फ्रॉम थर्ड से आते हैं तो मेरे पास टू पी, यानी कि टू पी इक्वल टू, ध्यान से देखिएगा summation यहाँ पे लिखा हुआ एम इक्वल टू वन और यहाँ पे इन्फिनिटी, यहाँ पे लिखा हुआ M upon four to power M और इंटू यहीं पे था ना वैल्यू एक्स का, कितना है हमारे पास आ गया फोर अपॉन नाइन। ठीक है, अब देखिए two P equal to four upon nine को तो बाहर कर सकते हैं summation, ठीक है ना। अब इस summation को हटाइए, summation लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ भी हम वैल्यू पुट कर लेते हैं, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा वन अपॉन फोर हो जाएगा, प्लस टू अपॉन में कितना हो जाएगा four square plus dot dot plus infinity. क्या यह भी वैल्यू आपका एक्स के इक्वल ही है जो हमने निकाला? बिल्कुल, यानी कि two P equal to four upon nine और इंटू यहाँ पे इसका वैल्यू कितना आ गया फोर अपॉन नाइन ही आ गया, यानी कि पी इक्वल टू कितना आ जाएगा, तो यहाँ से टू से इसको गैप कीजिए, यानी कि एट अपॉन में कितना आ गया एट्टी वन आ गया। देखिए आपको जो निकालना था आप निकाल लीजिए, आपको निकालना था, ठीक है। और अगर हमारे पास अगर ए GP का फॉर्मूला नहीं पता है तब कैसे करेंगे, तो ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले ये जो एक्स लिखा हुआ है ये वाला पार्ट को यहाँ पे इस Step को नोट कीजिए और यहाँ पे आपको क्या निकालना है, आप वन अपॉन पी निकालना और इसका ए निकालना है, यानी कि एटी वन अपॉन एट कर लीजिए और इसका जी I F निकाल लीजिए, विच इज इक्वल टू कितना हो जाएगा टेन पॉइंट समथिंग है और इसका जी I F कितना हो जाएगा टेन, यानी कि हमारा आंसर आ गया, इंटीजर टाइप था, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स इक्वल टू इस Step को नोट कीजिए, अगर ए GP का फॉर्मूला नहीं पता है तब, तो यहाँ पे लिखा हुआ है वन अपॉन फोर प्लस यहाँ पे लिखा हुआ है sorry two upon four square plus dot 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 infinite तक जा रहा है हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पे डिफरेंस मेथड, यानी कि जो फोर फोर चल रहा है ना, यहाँ पे एक्स बाई फोर से आप वन बाई फोर से इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए या फिर फोर से डिवाइड कर लीजिए, ऐसे ही बोल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा one upon four square plus यहाँ पे हो जाएगा two upon four cube plus dot infinity. अब दोनों को माइनस कर लीजिए, यानी कि x minus x by four equal to, अब यहाँ से देखिए वन बाई फोर को यहाँ रखिए और इसमें माइनस कीजिए, difference method, first difference method, ये हो जाएगा, ये भी हो जाएगा one upon four square and then plus अगला पार्ट हो जाएगा one upon four cube plus dot कहाँ तक, इन्फिनिटी तक जाएगा। देखिए अब ये किसमें बन गया, GP में बन गया और इन्फिनिटी का सम आ गया। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो E upon one minus R, यानी कि one four one one upon four upon one minus one upon four which is equal to कितना बच गया मेरे पास बताइए, यहाँ पे वन अपॉन कितना थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे लिखेंगे हम लोग तो ये कितना बच गया मेरे पास, three x, three x by four equal to one upon में कितना बच गया थ्री, ठीक है ना। सो यहाँ से अगर एक्स इक्वल टू लिखना चाहें तो कितना हो जाएगा फोर अपॉन नाइन, क्या फोर अपॉन नाइन ही आया था क्या, देखिए आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ नोट कर लीजिए GP का आपका कि A plus A R A R plus A R square plus इसका इन्फिनिटी का सम कितना होता है आपके पास, A upon one minus R, ये होता है मेरे पास इसका फॉर्मूला, वो अप्लाई यहाँ पे कर दिया। यहाँ पे ए का वैल्यू कितना था वन बाई फोर और आर का वैल्यू कितना था वन बाई फोर, तो ये हमने अप्लाई कर दिया कर दिया। देखिए तो एक मेथड से ए से भी कर सकते हो अगर आपके पास ए GP का सम का फॉर्मूला इन्फिनिटी वाला नहीं याद है, ठीक है, और याद है तो आप ऐसे भी कर लो। तो देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन था, तो इसका आंसर कितना आया टेन आया। तो इस Step को नोट कीजिए और ये फॉर्मूला भी नोट कर लीजिए, ये वाला फॉर्मूला, ठीक है ना, आ गया फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला, इसको नोट कीजिए। और पहला Step यानी कि इंटरचेंज ए मैंने बाइनोमियल में बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलेगा और इस टाइप का क्वेश्चन ढूंढिए, प्रैक्टिस कीजिए, आपको बहुत हेल्प करेगा। Thank you.